तो हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है टैलेंट रिपर की सेकंड एपिसोड पे। तो चलिए जानते हैं इस एपिसोड की कहानी को बिना किसी देरी के। एपिसोड की शुरुआत में हम लोग चुमो को देखते हैं, जो कि सिस्टम की मदद से अर्थ ड्रैगन की गुफा की तरफ जा रहा था और कुछ ही देर में चुमो उस गुफा के दरवाजे के सामने आ जाता है। चुमो इस बात से काफी ज्यादा हैरान था कि यहाँ पे बहुत सारे लोग आए थे, लेकिन उन्हें इस गुफा के बारे में पता भी नहीं चला, जिससे चुमो समझ जाता है कि जाओ फैमिली बहुत ज्यादा पावरफुल है, अगर वो चाहे तो किसी इंसान को एक झटके में मरवा सकती है और किसी को पता भी नहीं चलेगा। जिसके बाद चुमो उस गुफा के अंदर जाता है और वो करीब 10 मिनट तक ऐसे ही चलते जा रहा था, लेकिन उसे गुफा खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। तभी सिस्टम चुमो से कहता है कि अपने बगल वाले दीवार को छुओ। इसके बाद चुमो जब उस दीवार को छूता है तब उसे पता चलता है कि पूरी गुफा के अंदर एक इंसानी द्वारा बनाया गया बैरियर था, जिसको कोई भी आसानी से नहीं तोड़ सकता है। लेकिन जब चुमो सिस्टम का इस्तेमाल करता है तब सिस्टम बड़ी आसानी के साथ उस बैरियर को तोड़ देता है और जब चुमो बैरियर को तोड़ के अंदर आता है तब उसे वो चीज मिल जाती है जिसके पीछे वो यहाँ पे आया था, दस हजार साल पुराना एसेंस। जब चुमो आगे बढ़ता है तब उसे पता चलता है कि एसेंस के बीचों बीच कुछ क्रिस्टल सा लटका हुआ है। चुमो उसको छूता है तब उसे पता चलता है कि ये एसेंस का सब प्रोडक्ट है, यानी कि ये बात बिल्कुल सही है कि जहाँ पे ये एसेंस होता है वहाँ पे हेवन और अर्थ का जन्म हुआ था। लेकिन चुमो इसे साइड में करता है और कहता है कि सबसे पहले एसेंस पे ध्यान देते हैं, इसके ऊपर बाद में स्टडी करेंगे। जब चुमो उस एसेंस को अपने हाथों में लेता है तब सिस्टम उसे बताता है कि उसे इसे अपनी स्किन से भिगाना होगा। इसीलिए चुमो मुस्कुराते हुए अपने कपड़े उतारता है और पूरे एसेंस के अंदर छलांग लगा देता है। लेकिन जब चुमो पानी के अंदर जाता है तब उसे कुछ अजीब सा महसूस होता है। उसे ऐसा लगता है कि उसकी बॉडी के अंदर भारीपन बढ़ रहा है और उसे अचानक से उदासी महसूस होने लगती है। ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि ये एसेंस यहाँ पे करोड़ों सालों से था, इसीलिए जितने भी क्रिएचर इस धरती के ऊपर जन्मे थे उनकी मौत, उनका दर्द, उनका हर एक एहसास और उनके इमोशन अब चुमो को महसूस हो रहे थे। चुमो काफी देर तक अंदर ही बैठता है और वहाँ पे कल्टीवेट करता है। जिसके बाद जब वो बाहर निकलने के लिए धरती पे अपना हाथ रखता है तब वो अचानक से एसेंस से काफी ऊपर उड़ जाता है। इसको देख के तो चुमो भी काफी हैरान हो गया था। थोड़ी देर में चुमो समझ जाता है कि विंड एट्रीब्यूट अब उसके शरीर के साथ पूरी तरीके से जुड़ गया है, इसीलिए उसके शरीर का जो वजन था अब वो पूरी तरीके से जा चुका है, जिससे चुमो समझ जाता है कि अब समय आ गया है उसके पॉइंट्स को देखने का। इसीलिए वो सिस्टम की विंडो को समन करता है और थोड़ी ही देर में उसके सामने सिस्टम की विंडो आ जाती है और चुमो को पता चलता है कि उसकी स्ट्रेंथ पॉइंट काफी ज्यादा बढ़ गए हैं बस एक बार एसेंस के अंदर डुबकी लगाने से। लेकिन चुमो जाने से पहले बैकअप के लिए थोड़े से एसेंस को एक बॉटल के अंदर भर लेता है और हमें बताता है कि इस एसेंस को एक ही बार इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि दूसरी बार इस्तेमाल करने के बाद इसका असर काफी हद तक कम हो जाता है।
इसीलिए बैकअप के लिए चुमो इसे इकट्ठा कर रहा है। जिसके बाद चुमो हमें बताता है कि ट्रायल को खत्म होने में बस तीन दिन बचे हैं और चलो अब देखते हैं कि इन तीन दिनों के अंदर मैं कितना लेवल अप कर सकता हूँ। फिर हम लोग देखते हैं कि तीन दिन खत्म हो जाते हैं और ट्रायल खत्म हो चुका था और जितने भी बचे कुचे स्टूडेंट थे जो अपनी जान बचा के जंगल से वापस आ गए थे, वो सभी अपने आप का जितना भी सामान इकट्ठा किया था उसको रजिस्टर करके अपने लिए पॉइंट इकट्ठा कर रहे थे। स्टूडेंट्स आपस में बातें करते हुए कहते हैं कि इसमें कोई शक ही नहीं है कि फर्स्ट प्लेस चौकी को ही मिलेगा, उसके जितना टैलेंटेड यहाँ पे कोई है ही नहीं। तभी चुमो सही सलामत जंगल से बाहर निकलता है और सभी लोग उसे देख के हैरान हो गए थे और सोच रहे थे कि ये बिना टैलेंट वाला जिंदा कैसे वापस आ गया। फिर चुमो आगे बढ़ता है और उसने जितना भी सामान इकट्ठा किया था वो उन सभी के सामने करता है और टीचर से कहता है कि इसे अच्छे से कैलकुलेट करो, जिसको देख के तो टीचर भी काफी हैरान हो गए थे क्योंकि इतना सामान अभी तक कोई भी नहीं लाया था। और जब टीचर उन सभी सामान को कैलकुलेट करते हैं तब चुमो के जितने भी पॉइंट इकट्ठा हुए थे वो थे 113, जिनको सुन के सभी लोगों की आंखें फट गई थी क्योंकि अभी तक किसी ने भी 50 से ऊपर भी पॉइंट इकट्ठा नहीं किए थे। जिसके बाद ट्रायल खत्म हो जाता है और टीचर पूछते हैं क्या कोई अभी तक वापस नहीं आया है। इस पे कुछ बच्चे बताते हैं कि जाओकी अभी तक वापस नहीं आया है और उन्हें जाओकी की चिंता होने लगती है। एक बच्चा तो ये भी कहता है कि कहीं चुमो ने जाओकी के ऊपर हमला तो नहीं कर दिया, क्योंकि उसे इतने सारे मटेरियल्स कहाँ से मिल सकते हैं। टीचर चुमो से पूछता है क्या तुमने कहीं भी जंगल के अंदर जाओकी को देखा था। चुमो इसके लिए मना करता है तो टीचर उसे घूरते हुए कहता है क्या तुम अभी भी सच नहीं बताओगे, तुम्हें इतने सारे मटेरियल्स आखिर मिले कहाँ से हैं। तभी दूसरा टीचर आगे बढ़ता है और वो कहता है कि शांत हो जाओ, चुमो की जो एबिलिटी है उसके मुताबिक वो कभी भी जाओकी को नहीं मार सकता है, जिसके ऊपर दूसरे टीचर को विश्वास हो जाता है। इसलिए टीचर ये ऐलान कर देता है कि चुमो को ही फर्स्ट प्लेस मिला है और जितने भी इनाम है वो चुमो को ही मिलेंगे। टीचर स्टूडेंट से कहता है कि जंगल के अंदर कुछ तो खतरनाक चीज है जिसने जाओकी को मार दिया है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे ज्यादा देर तक नहीं रुक सकते हैं। सभी बच्चे बस के ऊपर चढ़े, हम लोग यहाँ से तुरंत जाने वाले हैं। लेकिन जब चुमो बस के ऊपर चढ़ रहा था तब टीचर उसे रोकता है और उसे कहता है कि चुमो, जंगल के अंदर किसी बीस्ट ने जाओकी को मार दिया है, लेकिन जाओ फैमिली इसके ऊपर विश्वास नहीं करेगी। तुमने काफी सारे शिकार किए हैं इसीलिए वो तुम्हारे पीछे जरूर आएंगे, इसीलिए जब तुम्हें रिवॉर्ड मिल जाए तो चुपचाप अपने घर के अंदर चले जाना और किस दिनों तक घर से बाहर बिल्कुल भी मत निकलना। फिर हम लोग जाओ फैमिली की ओल्ड मेंशन को देखते हैं, जहाँ पे हम लोग जाओकी के फादर जाओ चंग को देखते हैं, जो कि कहते हैं कि तुम कह रहे हो कि मेरा बेटा एक एकेडमी के छोटे से कॉन्टेक्ट के दौरान मारा गया। जाओ फैमिली का मार्शल डिसाइपल एक्सपर्ट के नाइन उनसे कहता है कि ऐसा कॉलेज वाले कह रहे हैं और उन्हें अभी तक यंग मास्टर की बॉडी भी नहीं मिले है। उनका मानना यह है कि किसी बीस्ट ने उनकी बॉडी को खा लिया है, लेकिन जो कॉन्टेस्ट हुआ था उसका विजेता एक ऐसा लड़का है जो कि कल्टीवेट भी नहीं कर सकता है और उसके और यंग मास्टर के बीच में एक लड़की को लेके विवाद चल रहा था।
यानी कि बहसबाजी। जाओ चेंग जैसे ही सुनता है कि किसी ऐसे को फर्स्ट प्लेस मिला है जो कि कल्टीवेट भी नहीं कर सकता है, तो जाओ चेंग काफी गुस्से में आ जाता है और उसके हाथों में जो छोटा मोटा तेंदुआ था वो उसका सर पिचका के उसे मार देता है। जाओ चेंग अपने नौकर से कहता है कि यहाँ पे चीजें बहुत गलत चलती जा रही हैं, वो जरूर एक डीमन होगा, उसे यहाँ पे लेके आओ। जाओ चेंग अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर सच में उस लड़के के साथ कोई दिक्कत है तो फिर जाओकी को जो मैंने सीक्रेट ट्रेजर ढूंढने के लिए भेजा था वो जरूर उसी के हाथों में होगा। उसी रात हम लोग जीवी को देखते हैं और जब वो घर वापस आती है तब वहाँ पे चुमो नहीं था, लेकिन उसने जीवी के लिए खाना बना के रखे गया था। जीवी अपने मन में सोचती है कि उस दिन के बाद से चुमो काफी बदल गया है, वो हर दिन मुझसे बातें करता है और मेरे लिए खाना बना के जाता है। लेकिन जीवी खाना खाने से पहले अपनी ट्रेनिंग पूरी करने के लिए जाती है क्योंकि आधे महीने बाद कॉम्पिटिशन शुरू होने वाला था। लेकिन जब जीवी अपने ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर जाती है तब उसे पता चलता है कि आसपास की चीजों के ऊपर लाइटनिंग गिरी है जिसकी वजह से वो निशान जल गए हैं। और जीवी अपने मन में सोचती है कि आखिर यहाँ पे हुआ क्या होगा। उसी रात हम लोग शहर से काफी दूर एक वीरान पड़ी जगह पे चूमो को देखते हैं, जहाँ पे जब वो अपने सिस्टम के द्वारा अपनी स्ट्रेंथ पॉइंट को चेक करता है तब उसे पता चलता है कि उसके स्ट्रेंथ पॉइंट 9900 हो चुके हैं, यानी बस एक कदम की दूरी पे है और चुमो अपने मार्शल आर्टिस्ट रियलम में पहुंच जाएगा। फिर चुमो अपने पास से उसी रिवॉर्ड को बाहर निकालता है जो उसे एकेडमी की तरफ से मिला था। वो रिवॉर्ड एक छोटी सी टेक्निक थी जिसका नाम था मिस्ट वेल स्टेप्स। उस टेक्निक का इस्तेमाल करने के लिए चुमो को अपनी एलिमेंट एनर्जी को अपने पैरों पे महसूस करना था और बाकी पूरे शरीर के ऊपर फैलाना था, जिसका इस्तेमाल करते हुए चुमो धीरे धीरे छोटे छोटे स्टेप्स लेने लगता है। लेकिन दो तीन स्टेप्स लेने के बाद उसका पैर फिसलता है और वो नीचे गिर जाता है। चुमो खुद को संभालते हुए कहता है कि मुझे एलिमेंट एनर्जी को इकट्ठा करने के साथ साथ अपनी ब्रीदिंग के ऊपर भी ध्यान देना होगा, इसके साथ ही मैं इसे सीख सकूंगा। लेकिन मेरे विंड एट्रीब्यूट की वजह से ये मेरे लिए और भी ज्यादा आसान हो गया है। मेरी जगह पे कोई अगर ऑर्डिनरी वॉरियर होता तो उसके लिए इसे सीख पाना काफी मुश्किल था, लेकिन मेरे विंड एट्रीब्यूट के साथ ये मेरे लिए किसी खजाने से कम नहीं है। थोड़ी सी जानकारी इकट्ठा करने के बाद मुझे पता है कि वेल स्टेप्स एक ब्रोंज लेवल की बॉडी टेक्निक है, लेकिन ये सच में एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्किल के बराबर है। अगर इसे मैं कंबाइन करके इस्तेमाल करूं तो मैं छोटे छोटे स्टेप्स को टेलीपोर्टेशन मैजिक की तरह इस्तेमाल कर सकता हूँ। इसके बाद चुमो वहाँ पे इसी तरह से टेलीपोर्टेशन स्किल्स का इस्तेमाल करके इधर से उधर गायब होता रहता है। चुमो काफी देर तक वहीं पे प्रैक्टिस करता है और प्रैक्टिस खत्म होने के बाद वो वापस घर जाने वाला था, लेकिन तभी उसे अचानक से कुछ महसूस होता है और वो कहता है कि कौन है यहाँ पे। इसके बाद ही उसके सामने ओल्ड केन आता है जो कि चुमो से कहता है कि तुम्हें चुमो होना, मैं जाओ फैमिली का ओल्ड के नाइन हूँ और मैं यहाँ पे अपने मास्टर के ऑर्डर के चलते आया हूँ और वो तुमसे मिलना चाहते हैं। चुमो वहाँ से भागते हुए कहता है कि मेरा तुम्हारे मास्टर से कोई भी लेना देना नहीं है और ना ही मैं उनसे मिलना चाहता हूँ, मुझे बस घर जाना है, जल्दी से रास्ता छोड़ो। के नाइन चुमो से कहता है कि मेरे मास्टर मार्शल आर्टिस्ट के लास्ट स्टेज पे हैं और वो जल्द ही फ्यूचर में एक एडवांस मार्शल मास्टर बन जाएंगे, क्या तुम सच में उनसे नहीं मिलना चाहते हो? चुमो अपने मन के अंदर सोचता है जाओ ये तो जाओकी के फादर है ना, इसका मतलब है कि जाओ फैमिली ने जरूर मेरे ऊपर नजर रखी हुई है। चुमो के नाइन से कहता है कि अगर तुम्हारे मास्टर खुद यहाँ पे आते हैं तो मैं मिलने के बारे में सोचूंगा, नहीं तो तुम यहाँ से दफा हो सकते हो। जिससे के नाइन गुस्सा हो जाता है और वो चुमो के ऊपर हमला करते हुए कहता है क्या तुम्हें पता भी है कि तुमने क्या किया है, अब तुम्हें अपने किए का पछतावा करना पड़ेगा और मैं तुम्हें घसीटते हुए अपने मास्टर के पास लेके जाऊंगा। लेकिन चुमो अपने वेल स्टेप का इस्तेमाल करके वहां से एक झटके में गायब होके के नाइन के पीछे आ जाता है, जिससे के नाइन काफी हैरान होके पूछता है क्या तुमने इस स्किल को इतनी जल्दी मास्टर भी कर लिया। लेकिन जब के नाइन चुमो के हाथों में जाओकी के ब्लेड को देखता है तब वो और भी ज्यादा हैरान होके चुमो से पूछता है कि तुम्हारे पास ये ब्लेड कैसे आई, इसका मतलब तो यही है कि तुम्हारा यंग मास्टर की मौत से जरूर कोई ना कोई लेना देना है। के नाइन फिर से चुमो के ऊपर हमला करता है, लेकिन चुमो फिर से वेल स्टेप का इस्तेमाल करके उसके पीछे चला जाता है और उसके पीछे से ही वाइट ब्रेकिंग ब्लेड का इस्तेमाल करते हुए हमला करता है। के नाइन उस अटैक को डॉज कर लेते हैं और चुमो से पूछते हैं कि तुमने इसे मास्टर कैसे कर लिया, जिसपे चुमो आगे से हंसते हुए कहता है कि ये तो बस फर्स्ट लेवल है। जिससे के नाइन और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो अपने टैलेंट का यूज करते हुए चुमो से कहता है कि तुम्हारे पास मास्टर की ब्लेड है तो फिर तुमने जरूर मास्टर के साथ कुछ तो किया होगा। इसके बाद वो चुमो के ऊपर क्रिम्जन हॉक क्लॉ से अटैक करते हैं। चुमो आगे से अपनी ब्लेड का इस्तेमाल करते हुए कहता है कि मैं तुम्हें उसी के पास भेज देता हूँ तो तुम उससे पर्सनली पूछ सकते हो। जिससे के नाइन और भी ज्यादा हैरान हो जाता है और वो कहता है कि तुम्हारे पास विंड एट्रीब्यूट है जो मास्टर के पास हुआ करता था और तुम्हारी सेक्रेड ब्लेड मास्टर से भी ज्यादा ताकतवर है। सबसे पहले मैं तुम्हें पकड़ूंगा, जिसके बाद मैं तुमसे पूछताछ करूंगा। जिसके बाद उन दोनों के अटैक आपस में टकराते हैं और वहां पे तगड़ा धमाका होता है। चुमो अपने मन के अंदर सोचता है तुम हाल ही में मार्शल आर्टिस्ट रियलम के अंदर आए हो और तुम्हारे पास फायर एट्रीब्यूट है जितना कमाल का भी नहीं है, लेकिन मेरा कल ही लेवल अप हुआ है, इसीलिए मेरा लेवल तुमसे कई गुना ज्यादा है और तुम मेरे सामने बिल्कुल भी नहीं टिक सकते हो। फिर हम देखते हैं के नाइन का जो क्लॉ अटैक था वो चुमो के ब्लेड अटैक को तोड़ते हुए अंदर घुस जाता है, जिसके साथ ही वो चुमो के काफी करीब पहुंच जाते हैं और मैं तुम्हारी तरफ आ रहा हूँ ये चिल्लाते हुए चुमो के बिल्कुल करीब चले जाते हैं। चुमो आगे से अपने हाथों में लाइटनिंग को रिलीज करते हुए कहता है कि हाँ मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। इसके बाद चुमो के नाइन के सर को अपने हाथों से पकड़ लेता है और उनको इतना तेज बिजली का झटका देता है कि वहां के आसपास जितनी भी जगह थी वहां पे गड़गड़ाहट छा जाती है और चुमो इसी तरह से बड़ी आसानी के साथ के नाइन को हरा देता है और उसे कहता है कि तुम्हारा डिफेंस मेरे सामने बिल्कुल बेकार है, मेरी अभी की ताकत मिड और लेट स्टेज के बीच में है और इसके अलावा जोंग चंग ने मेरे ऊपर नजरें गड़ाई हुई हैं, इसीलिए वो कभी भी मेरे खिलाफ कोई भी एक्शन ले सकता है।
और इसी साल उसने मार्शल आर्टिस्ट रियलम की लेट स्टेज में कदम रखा है, इसीलिए मुझे पूरा यकीन है कि मेरा उसके सामने कोई भी मुकाबला नहीं है। और अगर मैं जल्दी से जल्दी मार्शल आर्टिस्ट रियलम के अंदर जाना चाहता हूँ तो फिर मुझे जंगलों के अंदर गहराई में जाना पड़ेगा और अपनी लिमिट्स को तोड़ना पड़ेगा। फिर हम लोग मार्शल आर्ट सप्लाई हॉल को देखते हैं। बेसिकली ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे हंट पे जाने से पहले तुम लोग सप्लाई और रिसोर्स को इकट्ठा कर सकते हो और यहीं पे हंट के बाद जितनी भी चीजें तुम इकट्ठा करते हो उन्हें बेच सकते हो और खरीद सकते हो। और चुमो यहीं पे आया हुआ था। चुमो अपने मन के अंदर सोचता है, मुझे जंगल के अंदर जाने से पहले अपने दस सप्लाई और किट्स को इकट्ठा करना पड़ेगा ताकि मुझे कोई दिक्कत ना हो। तभी उसकी नजर जेड हाउस के ऊपर पड़ती है जो कि काफी फेमस बिजनेस अलायंस है, यानी कि सप्लाईज के लेने देने के मामले में। चुमो जैसे ही स्टोर के अंदर जाता है तो वहां पे पहले से ही एक लड़की खड़ी थी और वो चुमो से पूछती है कि मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ। चुमो उसे बताता है कि मैं जंगलों के अंदर जाने वाला हूँ और मुझे सप्लाईज की जरूरत पड़ेगी, क्या तुम कुछ रिकमेंड कर सकती हो। वो लड़की चुमो से कहती है कि तुम बिल्कुल सही जगह पे आए हो, हमारा स्टोर जंगलों के अंदर जाने वाली सप्लाईज और सर्वाइवल किट्स से भरा हुआ है और हर एक मार्शल आर्टिस्ट के पास एक सेट होता ही है और ज्यादातर एक ही बिकता है। चुमो उसे पूछता है कि वो कितने का होगा। वो लड़की बताती है 600 युआन स्टोन और वो लड़की अपने मन के अंदर सोचती है इसके पास इतने ज्यादा स्टोन्स हैं, वो भी इतनी यंग उम्र में, तो ये जरूर सबसे ताकतवर मार्शल आर्टिस्ट होगा। तभी चुमो की नजर एक छोटी लड़की के ऊपर पड़ती है जो कि एक वॉरियर से भीख मांग रही थी। वो छोटी लड़की वॉरियर से कहती है कि मैं तुमसे भीख मांगती हूँ, प्लीज मेरी मदद करो और मैं रिवॉर्ड के तौर पे तुम्हें बीस्ट का एक अंडा भी दूंगी। लेकिन वो वॉरियर उस लड़की से कहता है कि मुझे तुम्हारा अंडा नहीं चाहिए और कोई भी छोटा मोटा वॉरियर दो सर वाले पाइथन का दिल लेकिन नहीं आ सकता है और कोई बेवकूफ ही होगा जो इस रिवॉर्ड के लिए अपनी जान दांव पे लगाएगा। इसीलिए वो वॉरियर उस लड़की से कहता है कि जाओ और जाके किसी और को ढूंढो। फिर हमें बताया जाता है इस लड़की के पेरेंट्स छोटी उम्र में ही मारे गए थे। फिर इसे एक मदर ने एडॉप्ट कर लिया था, लेकिन वो भी किसी बीमारी के चलते बीमार हो गई, जिसको ठीक करने के लिए दो सर वाले पाइथन का दिल चाहिए, लेकिन वो पाइथन टू लेवल का होना चाहिए और किसी के अंदर भी हिम्मत नहीं है कि कोई सेकंड ग्रेड के बीस्ट के साथ अपना मुंह मोड़ ले। और अगर इस लड़की के पास ज्यादा पैसे भी होते तभी शायद कोई बड़ा सा मार्शल आर्टिस्ट इस टास्क को लेता, लेकिन इस लड़की के पास बस एक बीस्ट का अंडा है जो कि दस सालों के अंदर ही फूटने वाला है, उससे पहले नहीं फूटेगा। चोमो अपने मन में सोचता है कि मेरी अभी की ताकत के साथ सेकंड ग्रेड के बीस्ट को मार पाना नामुमकिन है, लेकिन सेकंड ग्रेड का बीस्ट तो दासो माउंटेन के अंदर ही होता है और मेरी मंजिल भी वही है और ये छोटी लड़की काफी परेशान है, अगर मैं इसकी मदद कर सकता हूँ तो फिर मैं जरूर करूंगा। जिसके बाद चुमो उस लड़की के पास जाता है और उससे पूछता है क्या ये टास्क अभी भी अवेलेबल है। वो लड़की पूछती है क्या तुम इस मिशन को लोगे, जिसपे चुमो उसे कहता है कि हाँ मैं इस मिशन को लूंगा और अभी के लिए तुम घर जाओ और गुड न्यूज का इंतजार करो। कुछ लोग कहते हैं कि ये लड़का काफी अच्छा है जो इस छोटी लड़की की मदद कर रहा है, लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि शायद ये लड़का इस लड़की को यहाँ से भगाना चाहता है क्योंकि ये काफी ज्यादा शोर मचा रही थी। फिर हम लोग एक ओल्ड लेडी और एक लड़की को देखते हैं।
ओल्ड लेडी उस लड़की से पूछती है, क्या हमें उसे रोकना चाहिए? जिसपे वो यंग लेडी कहती है कि उसने पहले ही टास्क को ले लिया है, इसीलिए हमारा बीच में आना का कोई भी मतलब नहीं होगा। ओल्ड लेडी कहती है कि उस लड़के का दिल सच में काफी अच्छा है, टास्क के ऊपर जो रिवॉर्ड है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं, लेकिन इसके बावजूद उसने उस टास्क को ले लिया, वो सच में काफी अच्छा होगा। वो लड़की कहती है कि हाँ। जिसके बाद हम लोग दो दिन के बाद देखते हैं जहाँ पे देसु माउंटेन था और हमें बताया जाता है कि देसु माउंटेन एक ऐसी जगह है जहाँ पे सेकंड ग्रेड के बीस्ट रहते हैं और उसके नीचे के कोई भी बीस्ट नहीं रहता है और मार्शल आर्टिस्ट यहाँ पे रिसोर्स और अपने आप को कल्टीवेशन करवाने के लिए आते हैं। फिर हम लोग चुमो को देखते हैं जो कि माउंटेन के अंदर फाइट कर रहा था छोटे मोटे मैंटिस के साथ, लेकिन एक दिन तक लगातार मैंटिस के साथ फाइट करने के बावजूद उसका लेवल सिर्फ नॉर्मल सा ही बढ़ा था, जबकि उसने काफी सारे ब्लड को पी लिया था। तभी एक मैंटिस चुमो के ऊपर पीछे से हमला करता है तो चुमो घोस्ट स्टेप का इस्तेमाल करके वहां से गायब होता है और उसके पीछे से अटैक करके उसे मार देता है। चुमो कहता है कि जब वो मार्शल आर्टिस्ट में अपना ब्रेक थ्रू कर लेगा तब वो दो सर वाले पाइथन के पीछे जाएगा। फिर हम लोग लुयन अकेडमी के डीन को देखते हैं जो कि grand master of martial arts हैं। डीन सभी स्टूडेंट से कहते हैं कि इस बार का जो कंपटीशन होगा वो पिछली बार से अलग होगा। इस बार मेरा लुयांग बेस और चेंगफेंग बेस दोनों एक साथ ट्रायल देंगे। हंटिंग ट्रायल सिर्फ हमारी अकेडमी के लिए नहीं होना चाहिए बल्कि बाकी अकेडमीज के लिए भी होना चाहिए, इसलिए इस बार हमारे साथ चेंगफेंग बेस भी ट्रायल देगा, जिससे सारे स्टूडेंट काफी चिंता में आ जाते हैं क्योंकि अगर दो अकेडमी एक साथ ट्रायल देंगे तो इससे खतरा काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। डीन लोगों से कहता है मुझे पता है कि तुम सभी लोग परेशान हो, लेकिन ये जो ट्रायल होगा वो दासू माउंटेन के अंदर होगा और मुझे बचाने की जरूरत नहीं है कि वो कितना ज्यादा खतरनाक है, इसलिए जितने भी स्टूडेंट हिस्सा लेने वाले हैं वो बिल्कुल फ्रीली इसके ऊपर गिव अप कर सकते हैं, उन्हें फोर्स करने की जरूरत नहीं है। और बेशक खतरा ज्यादा है तो इनाम भी काफी अच्छा मिलेगा और दोनों बेस एक साथ अपने रिवॉर्ड को देंगे। टॉप टेन के अंदर आने वाले टीम या फिर अकेले बंदे को storage bags, martial art techniques, beast blood और युवान स्टोन्स मिलेंगे, जिससे काफी लोग खुश हो जाते हैं क्योंकि ये रिवॉर्ड कुछ कम नहीं था। फिर हम लोग लू यंग अकेडमी की इलाइट क्लासेस को देखते हैं जिनमें जीवी भी थी। जीवी कहती है कि चुमो अभी तक आया नहीं है, लेकिन इस तरह का खतरनाक कंपटीशन उसके लिए सूटेबल नहीं है। तीन दिन पहले ही मैं अपने मार्शल आर्टिस्ट रियलम के अंदर जा चुकी हूँ। इस बार मेरी स्ट्रेंथ पहले से कई गुना ज्यादा बढ़ गई है और मैं इस बार पूरी कोशिश करूंगी कि टॉप टेन के अंदर आ जाऊं और दो सर वाले पाइथन का दिल लेके आऊं, जिससे चुमो को उसका टैलेंट जगाने का एक और मौका मिल सके। लेकिन तभी उन लोगों को किसी की आवाजें सुनाई देती हैं और जब वो लोग पीछे देखते हैं तब हमें पता चलता है कि चेंगफेंग बेस के जितने भी स्टूडेंट थे वो यहाँ पे आते ही लुआंग बेस के स्टूडेंट के साथ फाइट करने लगे थे। हम लोग उन्हीं की फोर्स में से जुगुआंग नाम के एक बंदे को देखते हैं जो कि चेंगफेंग बेस का सबसे ताकतवर स्टूडेंट है और वो कहता है कि जैसे ही इन्हें पता चला कि हम लोग दासू माउंटेन के अंदर जाने वाले हैं तो ये सभी डर गए थे।
बेस के स्टूडेंट कहते हैं कि गुगुआंग हमारे बेस का सबसे ताकतवर स्टूडेंट है और ये हमारे प्राइड है। इसका टैलेंट पहले ही मार्शल आर्टिस्ट की मिडिल स्टेज पे जा चुका है। बेस के कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि जब ट्रायल शुरू होगा तब हम देख लेंगे कि किसमें है कितना दम। लेकिन गुजुआंग उनके ऊपर डायरेक्ट ही अटैक कर देता है। लेकिन तभी वहाँ पे जीवी आती है जो कि गुजुआंग के अटैक को आराम से ब्लॉक कर लेती है और उससे कहती है कि तुम्हारा नाम जुगुआंग है ना। जुगुआंग जीवी से कहता है मुझे नहीं पता था कि इस जगह पे भी तुम्हारे जैसी कोई खूबसूरत लड़की है, ये भी मरेगा। तभी वहाँ पे टीचर आती हैं जो कि चिल्लाते हुए उन सभी से कहते हैं कि लड़ाई करना बंद करो। जिसके बाद जुगुआंग वहाँ से जाते हुए जीवी से कहता है कि मैं तुम्हें दासो माउंटेन के अंदर देख लूंगा। तो तीन दिन के बाद दासो माउंटेन के अंदर देखते हैं यहाँ पे चुमो बस अभी भी लगातार फाइट करते हुए जा रहा था और उसने अनगिनत बीस्ट्स को मार गिराया था। लेकिन चुमो लड़ते हुए काफी ज्यादा थक चुका था। फिर भी बहुत सारे बीस्टों ने चुमो को घेर रखा था। चुमो हमें बताता है कि टाइगर और थंडर लेपर्ड का जो ब्लड था वो अभी भी मेरे सीने के अंदर गूंज रहा है। इसका मतलब ये है कि मैं जल्दी ही ब्रेक थ्रू करने वाला हूँ। लेकिन जब से मैंने इन सभी बीस्टों को अपनी कमजोरी दिखाई है तो ये दोबारा मेरे ऊपर हमला करने को तैयार हो गए हैं। नहीं, अब तक तो ये मुझसे डर रहे थे और मैं जल्दी ही मार्शल आर्टिस्ट में ब्रेक थ्रू करके चला जाऊंगा, जिससे जो मेरे शरीर में ये उछलापन हो रहा है वो खत्म हो जाएगा और इसके लिए मुझे तुम लोगों की जरूरत है। जिसके बाद चुमो फिर से अपनी लाइटनिंग को रिलीज करता है और एक साथ उन सभी बीस्ट्स को मारने लगता है। और चुमो इसी तरह से कई दिनों तक उनसे लड़ाई करता रहता है और कुछ दिनों बाद चुमो ने अनगिनत बीस्टों को मार गिराया था और उसका ब्रेक थ्रू हो गया था। जो दोनों एट्रीब्यूट थे वो दोनों ही सुप्रीम पोस्ट तक चले गए थे, जिससे चुमो बड़ी आसानी के साथ मिड लेवल के मार्शल आर्ट आर्टिस्ट के साथ फाइट कर सकता है। इसीलिए चुमो को अब जाओ चेंग से डरने की कोई भी जरूरत नहीं थी और वो आसानी के साथ वापस जा सकता है। लेकिन इतने दिनों तक लगातार फाइट करने के बावजूद चुमो को दो सर वाला पाइथन कहीं भी नहीं मिला था। लेकिन अब जाके वो चुमो के सामने आया है, जो कि चुमो के ब्रेक थ्रू करने की आवाज की वजह से अट्रैक्ट होके यहाँ पे आया था। उसके बाद दो सर वाला पाइथन चुमो के सामने आता है तो हमें पता चलता है कि वो हद से ज्यादा बड़ा है। इसी के साथ ही ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। तो आप लोगों को ये एपिसोड कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा।